उने कहा कि दिल्ली जहां से नियम बनाए जाते हैं अगर तुमारे खलाफ नियम बने तो उसके उसके लिए लड़ने की कवायद रखो चौदरी चरण सिंग कभी हवाई जात से नहीं गुंते थे चरण सिंग हमारी पीड़ी के युवाओं के सामने यह आंदोलन दो प्रकार से बहुत एहम है जिसको मैं आंदोलन के बीच में शामिल होकर के भी और खुद लिखने पढ़ने में महसूस कर रहा हूँ वो आपसे साजा कर रहा हूँ सबसे पहली बार यह किसान आंदोलन हमारी पीड़ी के युवाओं के बीच जिस पीड़ी के युवाओं ने चौधरी चरन सिंग को नहीं देखा बाबा महें सिंग टिकैत को नहीं देखा जिस जिन युवाओं ने चौधरी छोटु राम को नहीं देखा किसानों की बात करने वाले डौक्टर राम मनहर लहिया बाबुजग्देव प्रसाथ करपूरी ठाकोर चंदिका प्रसाथ जग्यासू राम सरुप वर्मा इन तमाम लोगों का ललाई सिंग्या दो इनको नहीं देखा जाना उन युवाओं के बीच में यह किसान आंदोलन उनकी आखों के सामने एक नए बनते हुए इतिहास के रूप में आ रहा है क्योंकि जिन लोगों का नाम मैंने लिया इन लोगों को हमने अपनी आखों से नहीं देखा हमारी पीड़ी के लोगों ने अपनी आँखों से नहीं देखा किताबों में पढ़ा है जिनों ने उस दौर का इतिहास देखा है या लिखा है उस इतिहास के जरिये हमने जाना की चोधरी चरंशिंग महन सिंग टिकैत चोधरी छोटूराम, डकलोहिया करपुरी ठाकोर जग्देव बाबूर, रमसुर वर्मा, ललाई सिंगादो इन सारे विचारकों की वैचारिकी में किसानों की क्या एहनियत थी उन्हेंने किसानों के लिए क्या लड़ाईया लड़ी है और कैसे वो एक कृशी समाज कृशी प्रमुक समाज को कृशी प्रमुक देश को एक बहतर और मुकमल देश बनाना चाहते थे एक नया लोकतंत्र जो साथ दशक में अब अपने एक नए रूप में सामने आ रहा है उस लोकतंत्र ने ऐसी तमाम लड़ाईया लड़ी है तमाम आंदोलन देखे हैं और उन आंदोलनों के आधार पर ही साथ दशक बाद या देश अब एक ऐसे बुहाने पर खड़ा है जिसके बाद यह तैं होगा कि आगे इसका भविश्य क्या होगा इस लिहाज से मैं इस किसान आंदोलन को जन आंदोलनों के एक पाठशाला के रूप में देख रहा हूँ और दूसरी वज़े मेरे इस बात को कहने की यह है कि आप अगर बहुत करीब से पिछले कुछ वर्षों के जन आंदोलनों को देखेंगे तो आप सब इस बात से वाकिप होंगे कि जन आंदोलन यानि जनता का आंदोलन इसकी भूमिका किसी लोकतंत्र में क्या होती है इसे आपको बहुत बारिकी से महसूस होगा लोकतंत्र की परिभाशा ये है कि जनता अपने वोट से एक सरकार चुनती है और चुनने की प्रक्रियम ये होती है कि जो विकल्प आपके सामने मौझूद होते है उन विकल्बों में उनके घुशा पत्र होते है उनकी विचार धाराएं होती है वे ये दावा करते हैं कि अगर उनको सरकार चलाने का मोका मिला तो किसानों के लिए अमुक काम करेंगे नौजवानों के लिए अमुक काम करेंगे गरीबी दूर करने के लिए अमुक अमुक योजिनाएं लागू करेंगे महलाई कम करने के लिए अमुक अमुक काम करेंगे रोजगार के लिए अमुक नितियां लागू करेंगे और उस घुश्रापत्र के आधार पर आपने वोट दे कर सरकार बनवाते हैं लेकिन जब वे अपने वोट पाने के आधार को छोड़ कर सरकार में कुरसी पा जाने के बाद अगर अपने चुनावी वादे को भूल जाते हैं या उसके विपरीत कोई नियम कानून बनाते हैं तो जनता सडक पर उतर कर अपने ही द्वारा चुनी गई सरकार का विरोध करती है और जब भी लोगतंत्र के इस तरह की कोई परिभाशा या जब भी लोगतंत्र के इस तरह के किसी पाठ पर मैं विशलिशन करता हूँ तो मुझे डॉक्टर राम मनोहर लुहिया बेतर है याद आते हैं और डॉक्टर लुहिया का दो कोटेशन इसे तो अपने घरों में बड़े बड़े अक्षरों में लिखवा कर रख लेला चाहिए पहला जिन्दा को में पांच साल इंतजार नहीं करती ध्यान से समझे का बहुत आसान बात है जिन्दा को में पांच साल इंतजार नहीं करती और जम्हूरियत की एक अपनी नयाब परिभाशा लोगतंत्र की एक खुबसूरत परिभाशा उन्हीं डॉक्टर लोहिया न दी है कि जब सड़कें खामोश हो जाएं तो संसत आवारा हो जाती है हमारा लोगतंत्र टिका किस बेस पर है हमारा वोट ले करके अगर एक लोगतंत्र प्रक्रिया में सरकार चुनी गई है तो जनता ने जिसे वोट दिया है वही जनता उस सरकार के उपर नजर रखती है कि भई आपने ये वादा किया था कि आप दो करूर रोजगार प्रतिवर्ष देंगे पेटोल डीजन 30-35 रुपे लिटर मिलने लगेगा स्मार्ट सिटी बनाएंगे स्मार्ट गाओं बनाएंगे बुलेट टेन चलाएंगे हर व्यक्ति के खाते में पंदर-पंदर लाक रुपए आएंगे यानि 70 साल में जो नहीं हुआ वो हम करेंगे ऐसा अगर आपने वादा किया है किसानों की आय का दोगुना देंगे स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू करेंगे उनके अपने सांसद वी शांताराम की रिपोर्ट लागू करेंगे शांताराम उन्हीं की पार्टी के थे लेकिन जब जनता में ये देखा कि आप इसका ठीक विपरीत काम कर रहे हैं और किसानों की लागत दोगुनी करने की बात शांताराम कमेटी की रिपोर्ट हो या स्वामिनातन कमेटी की रिपोर्ट हो वो लागू करने की बात छोड़िए आप ऐसे तीन कृशी कानून ले आ रहे हैं जो किसानी को मूड रूप से मीजी हाथों में छोड़ देगी तो आज हम उस पे बात करेंगे फिलहाल यह सवाल मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं कि आप विचार कीजिएगा कि दो करोन रोजगार पतिवर्ष मिलने की बजाए छे साल में बारा करोन रोजगार होना चाहिए था और फिलहाल आकड़े बता रहे हैं कि बारा करोन नोकरियां लोगों की छूट गई नई नोकरियां खत्म की गई है सरकारी नोकरियां खत्म की जा रही है सरकारी चीजों को प्रैविटाइज किया जा रहा है इस पर आप विचार करिए अब यह मनुक का विश है किसान आंदोलन है 15 लाक मिले या नहीं बन ले हमारे अपने आपके गाउं में कोई स्मार्ट गाउं बना या नहीं बना स्मार्ट शहर बना या नहीं बना बिले ट्रेन चली या नहीं चली नए विश्व विद्याले खोले गए या नहीं खोले गए नई सिक्षान नीती भी लागू की गई है मेरा एक आगरह अब आप सभी शोताओं से हमिशा ये रहेगा कि किसान कानूनों के साथ तीन शमिक कानूनों और नई सिक्षान नीती दोजाबीस तीनों को जोड़ कर जरूर देखिएगा किसान और नौजवान का सवाल है तो इन सारे सवालों को मैं आपके लिए छोड़ता हूँ आप विश्लेशन करिए आईए हम लोग बात करतें किसान अंदोलन पर तो मैंने अपने वक्तव्य का एक हिसाब को समझाने की कोशश की कि लोगतंत्र क्या होता है लोगतंत्र का अर्थ क्या होता है जिसे चौधरी चरन सिंग का एक कोटीशन में कोट करना चाहता हूँ यहां पर महान के सामने तब चौधरी चरन सिंग ने कहा कि दिल्ली की दिल्ली के रास्ते हमारी पगडंडियों से होकर जाते हैं खेत खलिहान की पगडंडियों से होकर जाते हैं यानि एक रिष्टा है खेतों का पगडंडियों का दिल्ली यानि दिल्ली कह रहा हूं तो पती कापने कूप से वह दिल्ली जहां से सरकारें चलती चलाई जाती हैं और चदर चैन सिंग ने फिर क्या कहा कि किसानों एक पैर खेत में तो एक पैर दिल्ली में रखने के आदर डालो इन सभी कोटेशनों का महत तुम्हें आपको सम पेर रखने की बात चौदरी चैनल सिंह ने की उन्होंने कहा कि दिल्ली जहां से नियम बनाये जाते हैं अगर तुम्हारे खलाफ नियम बने तो उसके लिए लड़ने की कवायद रखो चौदरी चैनल सिंह कभी हवाई जात से नहीं भूमते थे तो वो टेन सजाते तो वो अपनी गाड़ी सजाते थे किसानों के बीच में रहते तो मान किसान ने था उस पर कभी फिर मौका मिला तो बात करेंगे यहां एक व्यक्ति का और कोटेशन याद दिलाना चाहता हूँ रहबरे आजम रहबरे हिंद के नाम से मशुहूर चोधरी सर छोटू राम का और उससे फिर जुड़ा हुआ MSP और मंडी समीती का एक कानून है जिसे इस करशी कानूनों के साथ आप जोड़कर पढ़ रहे होंगे और अगर नहीं पढ़ रहे होंगे तो खोचकर पढ़िएग चोधरी छोटू राम रहबरे हिंद रहबरे आजम के नाम से मशूर थे 1938 के आसपास उन्होंने मंडियों को सरकारी मंडियों को स्टेबिलिश्ट करने में एक बड़ी भूली का निभाई थी बहाश मशूर किसान ने था उन्होंने एक बहुत प्रसिद दवा के कही कि कि किस तरह दुश्मन पहचान लो चोधि छोटू राम का ये प्रसिद्वाक्य है तो लोकतंत्र का मतलब दक्र लोहिया से और भीमराव अंबेटकर के सम्विधान प्रतीक आत्मकूरूपसं कहते हैं दक्र भीमराव अंबेटकर के सम्विधान उसके जब यह हम नागरिक है तो हम सोयन सेवक संग के किसान मजदूर संग भारती किसान संग और भारती मजदूर संग भारती किसान संग भी इन तीन किशी कानूनों का विरोत कर रहा है यानि वो अपना फरज निभार है बहले हम उनकी विचारदारत सहमत नहीं होते एक नागरिक का करतव यह होता है चुने ह चाहिए वरना संसद आवारा हो जाती है अब उस संसद के चरित्र पर देखिए यानि पहला मोलेंकन हमें अपना करना है कि क्या हम अपने नागरिक बोद मिभार है या नी निभार है हमारा नागरिक बोद कहता है कि भाई आँख खोल कर देखते रहो जिसे आपने vote दिया है वह क्या आपके सामने जो वादा लेकर रहा था उसे पलड तो नहीं किया तो वादा क्या किया था उसने आए दोगुनी करेंगे किसानों की दोगुनी आए करना और जब मैं आए कहता हूँ तो बड़ी बारीकी से दोस्तों आप लोगों को यह बात समझनी होगी कि एक जैसे माली जै मैं दिल्ले विश्वधाले में पढ़ाता हूँ तो मुझे बेसिक सेलरी मिलती है मूल वितन मूल वितन के साथ महंगाई भत्ता जुड़ा होता है महंगाई भत्ता के साथ T.A. ड.A. जुड़ा होता है मेरे आने जाने का खर्षा मेरे तमाम चीजों की सुभदाएं अगर मैं किसी और अच्छी सरकारी में हूँ कथी तवर पर सच्छी अच्छी सरकारी में रहने का आवास मिलेगा कपड़ा धुलवाने का अलग पैसा मिलेगा साल भर में कहीं घूमने जाने का अलग LTC मिलता है एक केसान को क्या मिलता है लागत यानि एक केसान ने अपने खेट में जितनी लागत लगाई उसका डेर गुना मांग रहती वो लो स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट है अगले बंद्धे में राज नेती में चुनावाँ लगने के वक्त जब उसने ये वादा किया था कि 70 साल में कुछ नहीं हो गा ठीक बात है श्तर साल में पेट्रोल सो रुपे-्लिटर नहीं था ठीक बात है तोसो रुपे कीलो दाल नहीं थी हम लोग किसान परिवार से मैं आजम उड़का रहने वाला हूँ और अभी हम लोग पुरुवांचल के किसानों पर थोड़ी बात करेंगे हमारे यहां पता है कि वहां मंडिया नहीं है पुरुवांचल में मंडिया बहुत नाम मात की बचों ही है पूरा का पूरा परिवार व जादा मेहनत करते हैं घर के काम से लेकर खेती के हर काम में महिला सबसे आगे खड़ी होती है तो महिला के श्रम का मूल कहा गया उन दो उस पूरे परिवार का अगर वो पूरा परिवार उस खेती में लगा है तो वो जो क्रिशी का लागत मूल है क्या उसमें श्रम के अतरेक् की सुवधाय जोड़ी गई क्या व passes साथ साथ करने ज़ाएं के साथ हमारे महंगाई भटा जोड़ा ता है तो उनके हता हमारे संक्रिमेंट रहें तो किसान के अलावा सब कुछ जोग देता है अपने किसामी में तो जो लागत मूले उसमें किसामी में लगाया आपने वही उसे वापस नहीं दिया आप देड़ गुना और दो गुना की तो बात ही छोड़ दीजी तो मंडिया चोपट हो गए क्योंकि पूरवानचल में जहां से मैं आता हूँ हमारी तरफ जोग खेत के आकार जोग जिसे कहते हैं वो छोटे हैं बहुत बड़े बड़े आकार के नहीं है इसलिए वहाँ पर पैदावार सर्पलस बहुत कम होती है सर्पलस का मतलब यह हुआ कि अपने उपभोग से ज्यादा पैदा करना जिसे वो बेच करके अपना पूरा काम चलाते हैं तो बहुत थोड़ा होता है और बहुत थोड़े से सर्पलस यानि अधिशेश जैसे आप कह लिजी मा लिजी एक एक परिवार के पूरे साल का राशन है दस कुंतल गेहों का तो बड़ी मुश्किल से बड़ी मेहनत करके अगर जोत कम है खेत कम है वहाँ पर तमाम तरह की मुश्किले हैं तो वो दस कुंतल की मुझा पंदर कुंतल गेहों पैदा किया तो पांच कुंतल गेहों उसका बच गेहों को बेचेगा और फिर वो अपन सर्पलस होता है जो ज़्यादा पैदा करता है उसको बेच करके अपना परिवार चलाता है छोटे से बच्चे को पढ़ने स्कूल भेजता है वह किसान माएं और महिलाएं अपने परिवार का सारा रुष्टदारी से लेकर जग रुष्टदारी साधी बिवा कहीं आना जाना सब्सक्राइब करते हैं तो उस सर्पलस में इतना ज्यादा नहीं है कि मंडी तक जाए इसलिए वहाँ पर देशी अधार तर वह लोग खरीद लेते हैं इसलिए पुरवांचल में MSP यानि मिनम सपोर्ट प्राइज जैसे हिंदी में कहते हैं नियुनतम समर्तन मूले वह बह 280 कुंटल सरकार ने मानिज़ता तैह कर दिया कि गन्ना 280 कुंटल मिद्प समर्थन मूले MSP यानि 280 कुंटल से कम गन्ना नहीं विक गागा अगर किसान का गन्ना 280 रुपे कुंटल के कम बिक्रा है तो उसे सरकार खरीद लेगी और सरकार कहां से खरीदेगी तो सरकारी मंडी होती है तो सरकारी मंडी से ही सरकार खरीदेगी और फिर सरकार अपने कल्यार कारी राजिकी अधारडा में लोगतांत्रिक देश होने के नात देती हैं ताकि उनको भी पेट भर सकें लोगतांत्रिक देश का मतलब यह है अमीरों पर टेक्स लगाया जाए ताकि गरीबों का पेट भर सकें एक संतुलन का समाज बनाया जा सकें डाक्टर लुया यहाँ फिर से मुझे याद आते हैं डाक्टर लुया ने कहा कि एक सबसे अमीर और सबसे गरीब के बीच एक अनुपाते दस कानुपाती होना चाहिए अगर गरीब के जेब में एक रुपया है तो इस देश के सबसे अमीर के जेब में केवल दस रुपय होनी चाहिए आप सूचिए कि हमारे राष्ट मिरमाताओं ने क्या खौप देखा और हम कहां पहुचा रहे हैं कोविड काल में अमबानी और अडानी का आए एक सो लगबग देर सो गुना फिर से बढ़ जाती है जिस समय लोगों की सेलरी आदी हो गई जिस समय लोग पैदल गाओं जाने को मजबूर हुए गाओं उजड़ गए लोगों के पास खाने को नहीं था और कि एक प्रधान मंतरी गरीब देश का प्रधान मंतरी अपने दैनिक खर्चे में 25,000 रुपे खर्च कर रहा है इसलिए डक्टर लहिया ने चोखंबा राजी के उधाना देती चुकी समाजवादी पाटशाला आप सभी समाजवादी साथियों से मेरी अपील रहेगी कि आप बार-बार डक्टर लहिया के उन सारे चीज़ों को पढ़िये बिना चोखंबा शाशन बेवस्था के सब तक कांती की तरफ कहां आप जा पाएंगे तो किसानी ये है पुरवांचल के किसान को जो मैं याद करता हूँ मैं अप मेरे अपने अपने जहन में पुरवांचल के लोग जब याद आते हैं तो मेरे अपने बड़े बुड़े बुजुर्गा याद आते हैं किसी तरह से एक जोड़ी बैल सामने बधा हुगता था एक गाय एक भैंस होती थी जिससे दूद्दू करके वो पेट भरते थे और भोर में उट करके वो बैल नात करके जाते थे खेत में अधिया पर खेत लिया बटाई पर खेत लिया ताकि वो अगर दस कुंटल गेहूं की खपत है पूरे साल की तो बीस कुंटल पैदा कर सके पांच कुंटल अधिया वाले को वापस कर दिया पांच कुंटल जो बेच दिया तो पूरे साल का खर्चा निकलता था हमार पुर्खों ने इस खेत की जमीन को बंजर जमीन को जोत करके उपजाओ बनाया और आज आप देखेंगे कि परिवाद बढ़ता चला गया बटवारा होता चला गया जमीन तो उतनी है तो जमीन में जोत छोटी होती चली गई तो कृषी पर जो नेरभरता थी कृषी प्रधान सबसे ज़्यादा हुआ जहां कि किसान सबसे ज़्यादा सक्षम थे उन्हें इसका विरोत करना शुरू किया हमारे प्रवांचल के किसान सक्षम नहीं है वहां जो छोटी है मंडियां बरबात कर दी गई है सर्पलस इतना ज़्यादा नहीं है कि परिवार के खपत से ज़्य बादा ले करके वो बाहर जाएंगे तो आप अपने क्रिशी कानून में क्या जूट फला रहे हैं कि हमने ओपन मार्केट देदी मेरे आजम गड़के एक गाओं का ब्यक्ति क्या अपने अपने सर्पलस पांच कुंटल गेहूं को बेचने के लिए वो लखनौ तो जा नहीं प हसलों पर मिल रहा है कि हूँ और चावल पर मिल रहा है बाकी जगों परवस्पी मिल भी नहीं रहा है योपी में गन्य को ले करके थोड़ा है यह जो छोटी होना मंडियों का बरबाद होना सर्पलस का कम होना इसलिए आप देखेंगे पुरवांचल की इस्थती कमोंबेश वही है जो बिहार की है बिहार में क्या किया गया था बिहार में नितीश शरकार में 2006 में मंडी कानूनों कोई खतम कर दिया मंडिया खतम होगे इस सरकारी मंडिया और आज आलम है कि बिहार के जो किसान थे वो हर्याणा पंजाब में मजदूर बनने पर मजबूर है किसान बच्दूर बनने पर मजबूर है यह हमारे लोकतांत्रिक देश का भविश्य है यही हाल पूरवांचल में है जहां से मैं आता हूँ आप तमाम साथी पूरवांचल से जुड़े हुए होंगे आपको क्या नहीं लगता कि कोई भी पूरवांचल का व्यक्ति अपने बेटे ब भविश्य बदल जाएगा क्योंकि वो किसानी को बरबाद होता हुआ देख रहा है जो चोटी हो गई वहां पर कोई मंडी समीती नहीं है और पशिम में जब की है जो बड़ी है तमाम चीज़े इसलिए है अब इसका उदान में आपको समझा रहा हूँ एक छोटा सा है वो पुरवांचल पर आकड़ा है मैंने इसे खोजा है जो मुझे आज यहां आपनी बात रखनी थी तो मैंने यह आकड़ा खोज करके आपके लिए जूटाया है बड़ी बारीकी से समझे एक फसल का जिकर करूँगा गन्ना का और मैं जे साजनगर से आता हूँ वहां ए साथ किलो मेंटर दूर है सुबह हो रात हो लाइन लगी रहती थी ट्रैक्टर ट्राली ट्रक की उस पर गन्ने लदे होते तो लोग कई कई दिन तक इंदजार करती थी इतना पैदावार होता था और गन्ना व्यावसाइक फसल की तरह से माना जाता है उसको बेचते हैं आप तो उसका मूले मिलता है और उस मूले से किसान अपनी शादी वियाद दवाई पढ़ाई लिखाई सिचाई सब ये सब काम किया जाता था और देखते देखते वो चीनी मिल बरबाद होई पिछली बार जो वरतमान सरकार है उत्तरपदेश में इसके पहले जो समालबादी सर सरकार थी उसमें उसका फिर से पीपीपी मॉडल पर उसका पुने पुने धार किया गया लेकिन और उसमें दो तीन प्लांट और खोले गए सठियाओं चीनी मिल की बात कर रहा हूं तो जो बच्पन के स्मृतियां हैं मेरी गन्ये की लहलाती ससले हम लोग सुबह उठ करके जाते थे सब साथ में तो गन्ये के उपर जो गेड़ा हम लोग की तरफ कहते हैं वो जो हरी पत्तियां होती थी वो जानवरों को खिलाने के लाई जाती थी तो पूरा गन्या छील करते उनके ट्रक में लदवाती थे ताकि हमारे भहस के लिए गाय के लिए चारा मिलता था वो पूरा कल्चर ही हमारे स्मृतियों से खतम हो गया अब चीजें क्यों एतनी बिगरती जा रहे क्योंकि गन्ये की फसल कम हो गए अब उसका उधार देखें मैं आपको कुछ आकड़े देता हूं साथियों देखिएगा बस्ती से पूरा बेल्ट जो पश्मुत अपदेश 2012-13 में वो घट करके 14,000 हेक्टेयर हो गई 2016-17 में घट करके वो 5,000 हेक्टेयर हो गई जो व्यवसाइक फसल थी जो पेट भरने की बजाय गूर भेली बनाने के से जो बच गया उसको किसान बेचता था ताकि उसको कुछ मिलता था तो पढ़ाई सिचाई दवाई इन सब में पैसी नहीं और इस समय सरकार में क्या किया है 280 रुपय कुंटल MSP माना है जो 3 साल से बढ़ा नहीं है क्या 3 साल में महगाई नहीं बढ़ी पेट्रोल की कीमत इसमें 100 रुपय हो गई जोनों ने कहा था कि पेट्रोल आधे दाम पर होगा पाकिस्तान में भी पेट्रोल सस्ता मिलता है कहां गई केंसरकार तो एक नागरिक बोध अगर आपने जिंदा होगा तो आप विचार जरूर करेंगे कि महगाई बढ़ रही है कि नहीं अगर महगाई बढ़ रही है खर्चे बढ़ रहे है तो किसान के ये गन्ना मुलत 3 साल से आपने क्यों नहीं बढ़ा है गुरवांचल की वो चार चीनी मिलें बंद हो गई और वो कौन-कौन सी चीनी मिलें महराज गंज, देवरिया, कुशी नगर और बस्ती इन चार जिलों की चीनी मिल जिन पर 212 करोड रुपे गन्ने का बकाया है वो चीनी मिलें बंद हो गई जो इकोनमिक काम कैसे करती और कलम को ऐसे कहते थे कि देखो सत्ता पर यहां कुछ लोग बैठे हैं और आप नीचे हो और आप परशाशन कर रहे हैं आप वन्ची सोशित के साम मजदूर कामगार नौजवान की यह सारे लोगों दलत पिछड़े आदिवासी हो सत्ता का चरितर हमें बदल के ऐसे करना ह पैसा अगर उपर कुछ लोगों तक सिमित रहेगा तो पूरी एकोनामी चौपट हो जाएगी क्योंकि पैसा रोटेट नहीं हो रहा है यह पैसा यहां से चलकर सबसे गरीब आदमें तक पहुचे और यहां से जब वो खरीदे कोई सामान फिर वापस यहां पहुचे तो एक वाउं का कोई वैल्लू है हमारे आज आपके गाउं में क्या हो रहा है इक पैसा एक जगे पिस लीए और रोटेट करना बहुत जरूरी है दो सो बारा करोड रुपए केवल चार चीनी मिल के बकाया नहीं चुकाया और उसे बंड कर दिया चीनी मिल यानि अब बकाया मिलेगा की नहीं मिलेगा यह उत्तर पुदेश सरकार कभी नहीं बताती और क्या खेल किया उत्तर पुदेश सरकार ने किसी प्रधान देश था यह देश चोधरी चरहन सिंग चोधरी छोटू राम डॉक्टर लोहिया तमाम उन लोगों का था जोने किसानी की बात की जब भी किसानी की बात आती है तो मुझे एक नायक बहुत याद आता है और आप लोगों से बिंती है थोड़ा पढ़ाई करिए जो तिबाफ फूले को पढ़िएगा उन्होंने किसान का कोड़ा एक किताब लिखी हिंदी में मिल जाएगी हर जगर पढ़ना चीए किसान का कोड़ा इस देश को बनाने वाली इस देश को खड़ा करने वाली जातिया कौन सी है जो किशान, कामगार, मजदूर, शमिक, होगा में सम्विधान नेक लोग तंत्रत देश ने हमें याद मुश्राज दिया और कमसर पिछड़े तपके के लोगों को याद रखना चाहिए घर से रामायड रामचरित मानस और गीता बाइबिल के मंडल कमिशन के रिपोर्ट पढ़िए सम्विधान ने जबान दी और आग डाल करके सच बोलने के इम्मत और आप तब देखेंगे कि किसानी ही नहीं चोपट हो रही है हमारा भविष्य चोपट हो रहा है लोग तंत्र का भविष्य चोपट हो रहा है क्या क्या नियम बनवाया था लड़ करके साड़े 300 बार चोधरी महें सिंग टिकाय जेल रहे थे ऐसे ऐसे देश बनाता तो उस समय क्या नियम बना शूगर कें कंट्रोल और उने सो चाचट और इसमें क्या कहा गया गन्ना उत्तर प्रदेश का किसानों का सबसे मातपूर उत्पादन है तो 14 दिन के भीतर भुकतान होना जरूरी है और अगर 14 दिन के भीतर बकाया भुकतान गन्ने का नहीं होगा तो 15% वारशिक ब्याज की दर से सरकार किसान को उस बकाये का देगी यानि 100 रुपया अगर उस किसान का बकाया है किसी चिनी मिल में तो एक साल का 15 रुपया जोड़ कर उसे 115 रुपया दी जाएगा तीन साल से किसानों का गन्ने का मूली ही नहीं चुकाया गया और तो 12 रुपया वाली चार बकाया वाली चार चिनी मिल में बंद हो गई ब्याज की छोड़िये साहब मूल धन तक खतम हो गया है हम उस दोर में हैं फिर से और एक चीज सोचे संकट क्या आ रहा है किसानी में पूरवांचल पर फोकस कर रहा हूं अभी दोस्तों पूरवांचल में भी एक फसल गन्ने की अभी मैं बात करूँगा सबजीयों की तो कैसे टमाटर 3 रुपय केलो 5 रुपय केलो आपके 4-4 पर बिकता है फसल में गोभी का टमाटर का रेट 1 रुपय केलो गोभी 3 रुपय केलो टमाटर केसान उसे बरबात कर देता है भंटा और हरी सबजीयां जो तुरंट खराब हो जाती है पुरवांचल के लोगों विचार करें अगर मंडी होती ट्रांस्पोर्टेशन की से विधा होती तो मंडियों से अभी सड़कें बनाई थी पुरवांचल योजना और मैं सुन रहा था अखलेश यादो जी को उनके पास एक खौप था कि हाँ भाई ये सड़कों की चेन बनाएंगे तमाम एक्सप्रेस वे बनाएंगे और उस एक्सप्रेस वे के पास मंडिया बनाएंगे तो उसमें क्या होगा तिन रुपए किलो टमाटर जो है जब वो मंडी तक किसान ले जाएगा हरी सबजी ले जाएगा वो भी ले जाए तमाम चीज़ें ले जाएगा तो उस चेन के जरीए वह उसे पहुचाएगा बड़ी मंडी तक और फिर वह उसका जो शहर में मदिल्ली में बैटाओं इसको एक्जामपल समझे मैं 30 रुपया किलो से 50 रुपया किलो टमाटर खरिद रहा हूं और किसान को कितना मिला तीन रु रहा है यह वही छोटे लोग कमा रहे थे जो अब अंबानी और अडानी कमाएं इसके लिए तीन किशक कानून लाए गए हैं अब फिर से उस किसान वाली बात को देखिएगा उसमें क्या होता है फसल चोपट हो जाई अति वृतियों अना व्रिष्टियों यानि ज्यादा वारिष वारिष ओ जाए तो इन सारी चीजओं के समय क्या हो गया रेडर रेडर रोट यानि ललका चैन्सर से ले करके तमाम यह भारिबारिष गंने की फ़सल को कमजूर किये खेत कमजूर होने लगे और दूसरी तरह क्या हुआ कि गंने के पैदावार घट ती गई और चीनी मिले बंद होती गई, कहां तो नई चीनी मिल खोलना था, माल लिए सतर साल में कुछ नहीं हुआ था, आप सतर चीनी मिल खोल देते पुरू अंचर में, और गन्य की फसल पैदावार बढ़ जाती, आज लोगों ने गन्या बोना छोड़ दिया, हमारे या अगहन मिठर है, एक दिल फंड में उसको काटते थे, क्यों, क्योंकि वो ब्यावसाइक फसल थी, तो गन्य को अगर आधार बना लो, तो पुरू अंचर के सारे साथियों, आप समझ जाओगे कि आपकी खेतिया कैसे बरबाद हो गई है, 14 फरवरी 2021 को यूपी सरकार में, यूपी कैबिनेट में ये, किसान अंदोलन चल रहा है, और उन्हों ने यूपी कैबिनेट में फैसला लिया कि गन्य का पुराना रेट कायम रहेगा, रेट नहीं बढ़ाएंगे, इतना निरलज इस तरह कि कोई किसान किसान हितरशी सरकार हो सकती है क्या यह मठा दीश अजय सिंग बिष्ट के में तर्ति में जो सरकार चल रही है जहां किस तरह उन्नाव हात रस्म बेटियों के साथ हमें अत्याचार हो रहा है जहां युवाओं पर अत्याचार हो रहा है ठोको की नीच चल रही है फेक इन कॉइंटर हो रहा है राम मंदर के नाम पर चंदा उटाए जा रहा है यह सब देखिए आपका नागरिक बोड़ अगर जाग रहा है तो इन चीज़ों पर विचार करें मैं चुकी आज आया हूँ किसानों पर बात करने तो यह सवाल मेरा है कि 14 फरवरी 2021 को यूपी कैबिनेट जिस समय इस देश का अभूत पूर किसान अंदोलन चल रहा है यूपी कैबिनेट यह से नेड़े लेती है कि गन्ने का रेट नहीं बढ़ाएंगी और क्या करती है यू 29.3 एक लाक कुंटल चीनी का उत्पादन हुआ यूपी में 8164 करोड रुपे भुकतान हुए और इस वेबसाइट से बकाया गन्ने का कितना है इसको हटा दिया गया पिछले साल तक उत्तर प्रदेश में जो फूट कर्पोरेशन का उनका आधिकारिक वेबसाइट है उस व उत्तर प्रदेश में बकाया को कहीं हटा दिया गया जैसे आपको पता है 2016 के पहले तक MSS सो आंकड़े जुटाता था किस देश में बेरोजगारों की संख्या कितनी है अब वो आंकड़े जुटाना ही बंद कर दिया कोविट काल में जैसे बाबा आजया सिंग बिष्ट ने हम लोग पढ़ते पढ़ाते हैं मैं दिल्ली वश्वदाले में पढ़ाता हूँ तो लोगों को कहता हूँ कि कहा बद चलती है सम स्टडी सम कंफ्यूजन मोर स्टडी मोर कंफ्यूजन अगर इसको हिंदी तरजुमा कर दे तो बाबा अजया सिंग ने क्या किया सम टेस्टिं पर रोक लिया गया टेक्टर है पचास लाख रुपए का जुर्माना ठोक दिया गया यह ठोको नीती वाले फेक मठादीश में जो किसान जा रहे हैं अंदोलम में अरे किसानी से इस देश का वजूद है तो ये चीज़ आप कहा कर रहे हो तुम किसानों के उपर पचास ला राजय है किसानी इस देश की बुनियाद है हम भले आज किसान नहीं है हमारी जड़े किसानी में तो ये एक चीज़ जो है ये हटा दिया वेबसाइट से अटा दिया नो आकड़ा आप आकड़ा नहीं है तो राम मंदर बनाने पर खुश रही है मैं इसका घोर विरोदी हू जिस समय इस देश में नए विश्वद्यालों की इमारत बनाई जाने थी कभी इस जमाने में लोग चंदा जुटाते थे कि विश्वद्याले बनाएंगे, स्कूल बनाएंगे, पुस्तकाले बनाएंगे वहां मंदर बनाने के लिए चंदा जुटाया जा रहा बाकि डिगरी कौलेज या तो बंद के जाएंगे, या किसानों की तरह हमभानी रडानी की आथों में बेचे जाएंगे, तो ये तीनो क्रशी कानून, जो मंडी बंद करो, मंडी आप क्या नहीं है, आप सोचिए कि अगर आप क्या मंडी होती तो कितना बड़ा काम होता तमाटर जो तीन रुपया किलो आप खरीदे बेचे वो भी एक रुपया किलो बेचे अगर मेरे मैं आप न जानता हूँ मेरे जिले में अगर एक मंडी हो जाए और ट्रांस्पोर्टेशन जैसे सडकें जो बन रही थी वो सडकें की चेन अगर समाजवादी सरकार में जो बन रही थी वो चेन बन जाए तो वो तीन रुपय की बजाए तेरा रुपय उसको मिलेगा किसान को तो वो किसानी आपने चोपट के और किसानी में सबसे ज़्याद किस के परिवार है इस देश की कमेरा जाती है चोदरी छोटी राम के शब्दों में कहो तो ये जंग कमेरा बना मुटेरा की है ये सारे लोग जो मठा धीश्ट हैं ये प्रतीक है किसके जिन्होंने इनको चुनाल देकर जितवाया है जो रोज आपको वैटसैप में भेज देते हैं मंदर बनेगा तो ये होगा मुसलमान की संख्या पढ़ रहे है तुमारा दुष्मन कोन है मुसलमान तुम पिछड़े हो तो तुमारा दुष्मन ये है तुम दली तो तो तुम्हारा दुश्मन ये है अरे भाई सबका दुश्मन कौन निजी कर सबका दुश्मन कौन जो लोगतंत्र के भविश्व पर खत्रा बना हुआ है तो ये मंडी तोड़ो MSP छोड़ो कानून है हमारे यह मंडिया खतम हो गई पुर्वांचल की खेती वाड़ी चोपट हो गई है इसको गन्ने से आपर अगर आपने समझा है तो देखिए कि चीनी मिले बंद हो रही है जैसे आपके बच्चों के स्कूल बंद हो रहे है विश्वद्यालय की इमारत खतम चली जा रही है और मंदिर बनाया जा रहे हैं यहीं अब आपके भवश्वद्यालय बंते श्कूल किसान लड़ रहे हैं वो मंडी बचाने के लिए लड़ रहे हैं और जो किसान लड़ रहे हैं कि कार्कोरेट खेती हम नहीं होने देंगे कलपना करिए एक रिलाइंस का एक उद्दोग आएगा वो कहेगा कि इस खेत को हम लीज पर तुमको दे रहे हैं मेरे मताबिक खेत में अनाज पैदा करो हम तुमको 20 रुपय कुंटल देंगे माल लिजे और सरकारी मंडी एक तरफ है तो प्राइवेट मंडी पर कोई टेक्स लगेगा सरकारी मंडी पर टेक्स लगेगा तो पहले कौन जाएगा जहां टेक्स नहीं लगेगा प्राइवेट मंडी अपने इसको इस आसान भाशान समझे क्या सरकारी स्कूलों को खतम करने के लिए सरकारी अस्पतालों को बंद करने के लिए कोई फर्मान आया था कोई स तो relevant अब पैसा बनाया ज है काला धन से ड्री कोलेज को डार्च नाज हुस है Shortly घरन से प्राइवेट ह़ुस में उसको करिए तो अपने सखाए शरकारी स्कूल सरकार स्पताल बर्बाद हो होंगी नहीं तो आपकी फिसल को कहेंगे कि आपक़ मीठा है आपका धान पतला है आपका गन्ने में रस कम है खार और जो जैने डिन पाला मारा हुआ है आपके आलू में कोई दम नहीं है तो दो्स रुप contributors कीलों हम खरिदना का वादा किये तेти वह वादा पूरा नहीं करें यह 5 रुपया किलो देना है तो दो नहीं तो जाओ और जब वो बकाया पूरा नहीं करेगा जब वो 5 साल तक अगर अगर वो किसान चुका नहीं पाएगा उसको जो फसल का वादा हुआ है तो वो खेत किसका हो गया उस कार्पोरेट का हो गया तो खेती बिक मर्रा की जरूते हैं जिसको कोई भंडारों नहीं कर सकता काला बाजारी जिसको कहते हैं इस कानून में क्या कर दिया गया पता है इस कानून में ये संशुधन कर दिया गया है कि युद्ध और आपात स्थिती छोड़ करके किसी भी फसल का किसी भी नाच का और सीमित भंडारो कोई भी कर सकता है तो हमारे आरे आपके घर में कोठीला बना होता था मित्ती का कोठीला होता था जिसमें थोड़ा बज जाता था खाने पिने से तो समाल कर गहू रखा जाता था उर अड़ानी ने इस देश ते कम से कम दर्जन भर राज्यों में बनाना शुरू कर दिया है, प्राइवेट ट्रेन बनानी शुरू कर दिया है, तो भंडारन कोन करेगा, वही अंबानी अडानी जो आपका खेत खरीद रहे हैं, जो मंडी खतम होने के वज़े से प्राइवेट मंडी तो महलाई और काला बाजारी दोने एक साथ आएगी, और वो किसके उपर आएगी, केवल किसानों के उपर, नहीं, आम नागरी के उपर आएगी, और असल में वो लोकतंतर के भविश पर आएगी, तो मेरा कहना ये हैं दोस्तों, शायद मैं थोड़ा तेज बोल गया, कि दवा पढ़ाई सस्ती हो, और सिचाई पढ़ाई मुस्ती हो, तो सिचाई, दवाई, पढ़ाई, निशल्क होनी चाहिए, ये है समाजवाद, और मैं तो कहता हूँ इस दुनिया का एक खुद सुरत विचार का नाम है समाजवाद, और समाजवादी इपाट्शाला में, जब आप लोगों ने मुझे आमन्तृत किया है, तो मैं जाते आते आप से लिविदन कर रहा हूँ, डॉक्टर नहिया की तिहास शक्र हिंदू बनान हिंदू, डॉक्टर चोड़ी चरें सिंग की किसान आंदोलन पर किताब है, उनके डॉक्टर नहिया के शिष्षी हुआ क किसान आंदोलन की किताब है, चोड़ी चोटू राम के बारे में पढ़िये, राम सुरुप वर्मा ललाई सिंग यादों के बारे में पढ़िये, जद्देवाबू के बारे में पढ़िये, और तब ये सोचिए कि ये तीनों क्रिशक कानून और इनके खिलाफ चल रहा है, मजदूर तो इतने कमजोर हैं कि मजदूरों के खिलाफ तीन कानून लाएगा, उसका विरोधी नहीं हो पा रहा है, नई सिक्षानीती में मंदिर खुल गए, विश्वद्याले बंद है, ऐसा कैसा देश है भाई, तो विश्वद्यालों से ही सारा कुरोन आता है, क्योंकि नहीं सिक्षानीती लागो कर दी गई है, कहीं छात्र सिक्षा, नौजवान, बेरोजगार नौजवान, किसानों के साथ खड़ा होकर कि इस देश को जम्हुरियत को बचाने का सबसे बड़ा अंदोलन खड़ा कर दे, इसके दर से आप कोवीड काल में ये तीनों कानून ले बिना संसद में कोई समयधानिक प्रक्रिय का पालन करती हूं ले आए, और उसके बात किसानों को आतंकवादी, खालिस्तानी, मुसल्मान लड़ा तो उसको पाकिस्तानी कहते थे, बैलित पिछड़ों को तुम नक्सली कहते थे, आज किसानों को खालिस्तानी कह रहो, किसान क्यों घंटा बजाना हमारे पूर्खों ने हल चलाया हथवड़ा चलाया और हमारे हाथ में कलम पकड़ाई ताकि हम उनका मुस्तक्बिल बदल सके आज हमारे हाथ से कलम छिल ली गई नई सिक्षा नेती स्कूल डिगरी कॉलेज सब बर्बाद और हल पकड़ में अगर आप वापस जाएंगे तो हल भी नहीं बचेगा क्योंकि वह हल किसी अंबानी और अडानी में खरीद लिया होगा वह खेट किसी अंबानी और अडानी का होगा वहां एक पूस की रात का हल को किसान की बजार मज देश अगर गिर गया लोकतांत्रिक भविश कमिट गया तो फिर आने वाली पीडियां आप से एक ही सवाल पूछेंगे तुम्हारी आख के सामने यह सब जब किया जा रहा था तो क्या कर रहे थे कम से कम आख में आख डाल कर बता सके कि हम अपना भविश बचाने के लिए रहती है अपना चैनल आपका चैनल समाज का चैनल देश का चैनल एंवी न्यूस 24 इंटू 7 को आप लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से जब्सक्राइब